नहा ल पहिले अगाडि त हमनी नहाएम सन, बोरिंग चलत रहे। त उ नहाए गइली, के जाने केने चोरा देली केने ना। बाद में सब कपड़ा कहलक ले जा रख देते, कपड़ा ले ना ले जाइल जाला घरे, ई एगो कपड़ा रखल जाला यहाँ बलू जकरा घर के गर्जियन गइल बा तारा घर के तू रख देबो, त ई रख देली। आ का कहली जे सब कोई कहलक लो नहा धोआ के तैयारी हो गइलक लो, तो कहता लो बोरिंग तर बाटे कपड़ा यहाँ से हटा के तका दूरी धोआव, यहाँ दमकल चलावे से बोले लागी। त हम दुनू
नमस्कार प्रणाम, आप देख रहे हैं Champaran safar news. अभी हम आदापुर के घुसुकपुर टोला में उपस्थित हैं। यहाँ का एक मामला तेजी से वायरल चल रहा था। हम लोग भी एक बार आए थे जिस समय हत्या हुआ था, एक रोज बाद में अनिल नाम की जो लड़का थे उनकी पत्नी के द्वारा आशंका उस समय जताई जा रही थी कि मतलब हत्या कर दी होगी या किसी के द्वारा हत्या कर दिया गया होगा। लेकिन कल का जो न्यूज़ है आप भी सुनकर आपका भी दिल मतलब जो रोआ होता है खड़ा हो जाएगा। शर्मसार करने वाला रिश्ता जो होता है, पति और पत्नी का जो शर्मसार करने वाला रिश्ता होता है, इस पवित्र रिश्ते पर से भी विश्वास उठ गया है कि अब अपने पत्नी पर कैसे विश्वास किया जाएगा और अपने कैसे किस रिश्ते पर विश्वास किया जाएगा, हम जानना चाहेंगे। यहाँ पे उनके अनिल के पिताजी हैं और उनके परिवार हैं। शोकाकुल परिवार के साथ हम लोग पूरे मीडिया मतलब चैनल के जो भी रक्सौल से हो या purbichamparan जिला से, सब लोग मिलकर इनका सहयोग किया और असली हत्यारा पकड़ा गया। हम जानना चाहते हैं कि असली हत्यारा कौन है। सबसे पहले का भय रहुआ थाना में करनी था,
थाना में गईनी हम, थाना में गईनी तब ओकरा के थाना ले गई, वहाँ बैठौलक, हम यहाँ रहनी। तो कहत या जे ए कौन मरा रे तुम्हारा के यदि का पति का कौन मरा? तो हमारा ससुर भसुर घर भर मिलकर हमारा ससुर ने इस घास काथी से काटा था, गड़ास से काटा है। तो
कल क्या स्वीकार की है वो?
कल के बात कल का है बताई कल हम।
कल क्या स्वीकार की है? ये अनिल की माँ है, देख सकते हैं इनका चेहरा। जिस घर का मतलब वंश खत्म हो जाए और वो कुल के नाम पे वो दाग लगाने वाली औरत अपने पति को जो बेरहमी से जैसे की है ना, आप भी सुनकर मतलब खड़ा हो जाइएगा। सुनिए इनके उधर का कालू काबल पुलिस आ रहा था।
कालू गइरनी सन नु त नहाए कालू सरधन रहे हमनी के, त ओतई नहाए गनी सन, उहो गइली नहाए। मुआइले रहली बबुआ के तहन पाँट निकाल के कहाँ न कहाँ धइले रहली, अपन उ लेके गइली लुका के लेके। त सारा के उ नहाए के कहलक लो नहा ल पहिले अगाडि त हमनी नहाएम सन, बोरिंग चलत रहे। त उ नहाए गइली, के जाने केने चोरा देली केने ना। बाद में सब कपड़ा कहलक ले जा रख देते, कपड़ा ले ना ले जाइल जाला घरे, ई एगो कपड़ा रखल जाला यहाँ बलू जकरा घर के गर्जियन गइल बा तारा घर के तू रख देबो, त ई रख देली। आ का कहली जे सब कोई कहलक लो नहा धोआ के तैयारी हो गइलक लो, तो कहता लो बोरिंग तर बाटे कपड़ा यहाँ से हटा के तका दूरी धोआ, यहाँ दमकल चलावे से बोले लागी। तो हम दुनू आटे उठा के ले जात रहनी, तोरे ओहिमे लपेट के धैले रहली, हम ना देखनी जे का लपेट के धैले रहली। खून वाला बउआ के मुआइले रहली तौने हे हियाँ छिटा गइल थिया
माने कपड़ा में लपेट के वो दिन माने ओकरा के खून के जितना धाबा रहे ओकरा के कपड़े में पोछ रहे।
ना सुरवाल पहनले रहली तावना में लागल रहे, उ खोल के लुका के धैले रहली आ लेके गई रहली ओतही जे बीच रहे।
हत्या जावना पर कैली सलवार पहनले रहली ओकरा के चेंज कर देले रहली आ ओमे जौन खून लागल रहे ओकरा के माने लुका के रखले रहली।
हाँ ले गई रहली लुका के। हाँ ले गई रहली तो वहाँ खोल के आ जौन खोलली कपड़ा बदलली ओहिमे लपेट के धऽ देली खोलुआ में। अब हम का जानतानी, हम तो ले जात रहनी कुछ दूर धरे धरवैलक लो जे हटा दे बोरिंग तर से बोले लागी लो, बोलू यहाँ बोरिंग चलेला हरदम चिकन चाकन बा, वहाँ बढ़िया जगह बा। ले गनी हटावे धरे बा उ खून वाला बा, एके बेर पाँटा बुझाइल जे कोन हेंगे।
काल पुलिस आए रहे, जब वो औरत से पूछलक तो का स्वीकार कैली, कावना चीज से कटले बड़ी?
तो उ कहली सुननी तो ले तो कहती हमर बड़ा बेटी जेठ जे माई हौ कैसन एथी बल एथी अरे कपड़ा ह समतोलवा रंग के पैंट, तो हिनका के लगली गाड़ी देवे जे उआ भागतिन बिया हमर भाई ओरा गल तो उ बिगा ओकर बिगा त तू काहे अपन बिगतारी। कहतिया ना दीदी जी हमर घरे बा सिटी में धइल बा, हमर ना लागे बलू ई एकर हउए ननकी के। तब कहनी हाय दादा बबी रे एमे देख ने दे खून लागल बारी, हाय दादा बबुआ के मुआइले भी हेपर तक ले छिटकी पर रहे, सांप पैंट पर सब बोथा गई रे जा, साफ हेपर तक ले जैपर तक ले पैंट रहे जैपर तक ले बोथा गई रहे आ हेपर तक ले छिटकी पर रहे, मरले बिया बबुआ के हमरा।
पूरा कमर के नीचे से पूरा मतलब
तो उहे हम उठा के ले अइनी सन। तो उहे यहाँ पुछारी होखे लागल, सब मुखिया सब बनी लगन वार्ड सारा गाँव के भाई पंच अनी लगन पूछनी लगन जे ई खून ई लागल बाटे आदमी मरले बा तौन पेन के वो लखा बा, तू बतलाओ सही सही। आवता लोग बलू से वो लोग छोड़ दी लोग का अपन कमाइए खाइए अपन जिंदगी निभा लिए, बताओ जे के मुआइले बा तोरा गर्जियन के ई एक खून लागल बा तोरा जमा पाट में, तू मरले हो के तो कह दे ना मरले हो के तो ना कहिए। तो कहतिया कहलक लो हम छोड़ देम से तो कहतिया जे ना हम ही बलू मार देले बानी गणासी से बलू काट दिन तो का है। तो बलू कहनी बिछावना उहाँ के खीस बर हम सुत गई रहे बलू खा के सब कोई खाना, तो हमनी में झगड़ा हो गल। तो उ कहनी चल ना बुरचे दी ऊपर बिछावा तानी गुदरा सुतल जाए काट दिए हमरा के, वह बिछाव देनी सब सुत गनी सब, हम उठ के काट देनी।
माने अनिल के पत्नी स्वीकार कैली कि हम गड़ासी से काट देनी।
हाँ हाँ बलू हम
सुनिए, कोई भी गुस्सा में हो या कुछ चीज में होता है तो अपने पति को बेरहमी से गड़ासी से जो आरोप लगा है और स्वीकार किए कि गड़ासी से हम काट दिए हैं। ऐसा देखिए मतलब बेरहमी से कैसे मैंने अपने पति को जिसके साथ संबंध बनाना, शादी करना और एक बच्चा भी है अनिल को, और उसको थोड़ा भी दया नहीं आया कि अपने पति को कैसे बेरहमी से मार रही है। हम जानते हैं अनिल की भाभी हैं और उस क्या बताएं, हमको तो थोड़ा सा मैंने कहने में भी लग रहा है, इनको बहन कहने में भी शर्म आएगा कि वो हमारी बहन है। सबसे पहले बताइए कि कल क्या स्वीकार की आपकी बहन?
सर उहे घर सामने नहाए सरदन त पाइप लेके गइनी चोराइल के काख में दबले
इतना दिन में पैंट जामा उना लो कर लो,
ना ना लौकत रहे। आ ओ दिन हम चादरा ओढ़ले रही देह पर, त हमर सास बोलली जे चादरा उतार आ ओढ़नी ओढ़ के चल, त ते पर ना उतारत रही त खूबी झाड़ के बोलली त उतार के आ काख में दबले रहनी। हम
माने उनकर नियत रहे कि हम घर से ले जाके कुछ दूर बाहर फेंक दें।
त हम त ना देखनी, उहे देख हमर ननद देखली त जाके वहाँ देखत ऐसन त इनकरे पाइंट रहे।
अब रउआ बताई कि राउर बहिन बाड़ी आ उ बहिन के नाम पर कलंक बाड़ी, राउर मम्मी पापा उनका बारे में का कहत रउआ से फोन पर तो बात होत ही रउआ मम्मी पापा के, वही
ना सर फोन ना कहाँ करता लोग फोन ना फोन नहीं लोग करे।
क्यों फोन नहीं कर?
बाबूजी तो हमार बानी त हमार जेले में बानी।
कहनी तो
देखिए यहाँ पे ये बहन है, सगी बहन है, सगी बहन भी सपोर्ट नहीं कर रही है। वैसी मतलब कलंकनी बहन का एक कलंक के कारण अपने माने पति का और इनके बेटे का और इनके भाई का जो मर्डर कर दिया है, आप लोग को भी टॉर्चर किया गया था पुलिस के माध्यम से?
हाँ वही दिन
ना बाबू पिटाइल बहन, हम ना पकड़नी, साइड लागनी।
ना पकड़ाई, थाना आई रहे।
माने पुलिस माने आए रहे ओकरे बयान पर पकड़ेला, का कहले रहे उ कुछ मालूम बा?
हम्म। कहले रहे सबके घर भर के बोल के मुहिले बा लोग वैसे बाबू के।
माने अपने बच्चे ला सब केहू के नाम रखत रहा।
हाँ, अपना बचल है सब केहू के फंसा के हम बोल के बच जाई, जान बचावे ला अपना सब केहू के नाम रख देले रहली।
दू रात भागले रहे, दू रात घरे नहीं।
हम तो 2 रात गायब रहनी घर से, न तो हम पकड़ा के पिटा के
थोड़ी करा ना दा उन्नन की क्यों।
ओ दिन मारी ज्यादा, मारी ज्यादा मारी।
हमरो बरमबाद हो गई रहती।
देखिए पुलिस प्रशासन से भी निवेदन है, प्रार्थना है कि कोई भी बाप अपने बेटे को नहीं मार सकता है, और कोई भी भाई मतलब वो कलंकनी ही थी जो अपने पति की हत्या कर दी है। ऐसा इस पूरे जिले में नहीं, चंपारण नहीं, पूरे bihar में पहला खबर बन के रह गया है जो गणासी से धारेदार हथियार से अपने पति को छत पे काट दी है। सबसे बड़ा बेशरम मतलब वो औरत होगी जो ऐसा करेगी। और आपसे भी निवेदन है, जो भी लोग देख रहे हैं कि कम से कम प्रेम प्रसंग का जो मामला आता है, आपकी लड़की है तो कम से कम लड़का का फोटो दिखाकर विवाह करें और रिश्ता को समझकर विवाह करें, ताकि ऐसे रिश्ता में खटाक ना आवे, ऐसे किसी का घर ना उजरे। अगर वो लड़की चाहती है कि हमारे अपने मर्जी से कहीं हम दूर जाएं तो उसको भेज देना ही भलाई है। कम से कम हत्यारा तो नहीं करेगी, हत्या तो नहीं करेगी। इस परिवार का जो बेटा उजर गया, भाई उजर गया, ऐसा तो नहीं होगा, फिर से अनिल वापस तो नहीं आएंगे यहाँ।